Hello friends, Amina boutique channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको kameez me pads lagane ka tarika सिखाने वाला हूं। पैड हमारे कुछ इस तरीके के होते हैं, इसे आप कमीज़ में कैसे लगाएंगे ये आपको मैं सिखाने वाला हूं, क्योंकि किसी किसी को पैड की आदत होती है तो पैड अगर लगवाएगा तो आपको ये काम आना चाहिए, इसलिए हम इसके ऊपर वीडियो बना रहे हैं। तो दोस्तों, ये सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें यहाँ पर कमीज़ जैसे कटिंग होती है नॉर्मल, आपको कमीज़ कटिंग कर लेनी है अस्तर वाली, ठीक है। ये हमने एक डार्क कपड़ा लिया है, उस पर लाइट अस्तर है ये हमारा। अब इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि निशान लगा रखा है। वैसे तो किसी किसी में मान लीजिए, इधर दिखाऊं, मान लीजिए किसी किसी की कमर के बाद यहाँ पे नीचे घेरा होता है, अम्ब्रेला या कोई भी कली वगैरह होती है, ऊपर पैड लग जाते हैं। लेकिन इसमें सिर्फ एक नॉर्मल कमीज है तो हम इसमें पैड कैसे लगाएंगे? तो अस्तर जो है डबल लगता है, कमर तक होता है। लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये हमने पूरी कमीज़ नॉर्मल कटिंग कर ली, इसका हमने कपड़ा भी नॉर्मल कटिंग कर लिया। सिर्फ इसमें क्या हमने करा है, इस चीज़ को आप ध्यान से देखें। यहाँ पे डॉट लेंथ नापी जाती है अपने शरीर से इस तरीके से, जहाँ भी डॉट लेंथ आती है उस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे लेके निशान लगाना है। जैसे इसकी ग्यारह पे डॉट लेंथ थी, मैंने साढ़े ग्यारह पे निशान लगा दिया। उसके बाद तकरीबन आठ इंच तक नीचे लंबाई में निशान लगाया और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने पौने चार रखी है। आप यहाँ पे हल्के साइज़ में साढ़े तीन रख सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे पौने चार रखी है और इसकी जो चेस्ट का नाप है दोस्तों वो है फोर्टी थ्री इंच तैयार। तो फोर्टी थ्री में मैंने यहाँ पे पौने चार रखी है, आप यहाँ पे चार भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी इतनी गैपिंग रखी है और मैंने ये निशान लगा दिया। सेम निशान हमने अपनी दूसरी साइड भी लगाया है और ये जब निशान लगेगा और इतनी प्लेट डलेगी तकरीबन आधा इंच की गहरी इस तरफ, तो जितनी गहरी यहाँ प्लेट डलेगी दोनों तरफ, तो हमने यहाँ पर मार्जिन को भी आगे बढ़ा दिया है जिससे कि कमर का मार्जिन एडजस्ट हो जाए ये प्लेट डालने के बाद। अब दोस्तों ये सारी चीज़ तो हमने कर ली। अब उसके बाद हमने क्या करा, एक अस्तर हमने और कटिंग किया जो कि बिल्कुल सेम इसी के बराबर है, ऊपर वाले के बराबर, लेकिन ये अस्तर को हमने जितनी प्लेट आएगी उससे तकरीबन अभी हमारा यहाँ पे फोल्ड हो जाएगा, तो हमने एक इंच के नीचे आसपास रख लिया। ये देखिए हमने कट लगा रखा है यहाँ पर, तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे फोल्ड हो जाएगा, तो हमने यहाँ पर निशान लगा लिया। अब हमें अस्तर जो खाली अस्तर है इसमें प्लेट डालेंगे हम अलग से, और ये वाले को हम पूरा कमीज़ में जैसे हम जमाते हैं अस्तर वाली कमीज़, बिल्कुल इसको वैसे ही जमा लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे मैं ब्लैक धागे से जमाने वाला हूं, जिससे कि आप सिलाई को क्लियर देख पाएँ कि हमने कहाँ सिलाई लगाई है। तो मैं ये पूरा का पूरा ब्लैक धागे से जमा लेता हूँ, उसके बाद आपको दोनों में प्लेट डालकर इस तरीके की कटोरी को लगाने का तरीका सिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने अस्तर जमा दिया ब्लैक धागे से। अब देखिए हमें क्या करना है, सबसे पहले ना या तो आप सेंटर की सिलाई लगा लें, अगर कंफर्टेबल आप मतलब नहीं हो कि आपसे कपड़ा इधर उधर हो जाएगा। अगर आप कपड़े को सेट कर सकते हो तो आप नॉर्मली इस निशान पे सिलाई लगाएंगे जहाँ पे हमें प्लेट डालनी है, देखिए इस तरीके से, और नीचे वाले निशान तक हमें लेके आना है।
इससे क्या होगा दोस्तों, जब हम प्लेट डालेंगे ना, कपड़ा और अस्तर दोनों में मार्जिन इक्वल आएगा, इसलिए हमने यहाँ पर कर दिया। अब सेम आपको इस तरह भी देखिए ऐसे करके आराम से इधर भी सिलाई हमें लगानी है। धागा उतर गया, सेम सिलाई हम यहाँ पर इसी तरीके से लगा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी। सिलाई लगाने के बाद अब इसको हम ऐसे पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद दोस्तों यहाँ पे ना हमें रिंकल डाल लेने धागे के अंदर, तो थोड़ा सा मशीन को ऐसे चला लें। रिंकल डालने के बाद बारीक धागा करके अब जहाँ से हमने सिलाई लगाई है आपको यहाँ से इस तरीके से सिलाई लगानी है। और सिलाई लगाते हुए यहाँ पर जितना हमने यहाँ मार्जिन दिया है ना कमर में, उतनी गहरी प्लेट यहाँ पे डालनी है, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। और नीचे तक बिल्कुल इसी तरीके से लेके आना है और यहाँ उतार देना है। देखिए ऐसे करके, और यहाँ पे पक्का नहीं करना, पक्का करने से क्या होता है गांठ बन जाती है और जब आप सीधा करेंगे तो आपकी प्लेट कुछ इस तरीके से दिखेगी। अभी हमें इस पर प्रेस भी लगानी है, लेकिन प्रेस हम कम लगाएंगे जब हम यहाँ की प्लेट भी डाल लेंगे। और अस्तर में दोस्तों बिल्कुल सेम इसी तरीके से प्लेट डाली जाएगी। ये अस्तर है, इसको आप ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद सिंगल अस्तर में आपको यहाँ पे सेम इसी तरीके से प्लेटें डालनी है। फिर मैं आपको इसमें प्रेस लगाने का तरीका दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों अब हम प्लेटों पे इसे प्रेस लगाएंगे और इस प्लेट प्लेट को ना एक तरफ बिठा लेंगे बढ़िया से, जिससे कि फिनिशिंग आए। तो यहाँ पे मैं प्रेस लगा रहा हूँ। आइए देखिए एक तरफ मैंने इधर वाली प्लेट को कर दिया। अब सेम इधर वाली प्लेट को भी हम इसी तरीके से प्रेस लगाएंगे और मैं आपको भी बैक साइड से भी दिखाऊंगा। कभी कभी सीधी तरफ से फिनिशिंग नहीं आती तो हम बैक साइड से पहले प्रेस लगा लेते हैं। अब देखिए इधर वाली प्लेट फिनिशिंग है, इधर वाली में कुछ कमी है तो इधर हम इस तरीके से प्रेस लगा के पहले इधर से बिठा लेते हैं। अब हम इसे सीधा करके दोबारा से प्रेस लगाएंगे तो ये फिनिशिंग में जैसे यहाँ फिनिशिंग आई है ना, सेम इधर भी फिनिशिंग आ जाएगी। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर भी हम इस तरीके से प्रेस लगाते हैं। अब देखिए दोस्तों प्रेस लगने के बाद यहाँ पे जो हमारी प्लेट अच्छी तरीके से बैठ चुकी है। अब सेम हमें क्या करना है दोस्तों, ये अस्तर है, अस्तर में भी प्लेटों को आप इसी तरीके से जो है प्रेस से एक तरफ कर लेंगे और नीचे का हिस्सा हमने फोल्ड कर लिया था। तो चलिए दोस्तों इसे भी हम इसी तरीके से पहले प्रेस से सेट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कटोरी कैसे लगाएंगे हम। तो देखिए दोस्तों अब यहाँ पर हमने यहाँ पे प्लेट डाल दी। अब आते हैं कटोरी पे। तो एक कटोरी को हम लेते हैं पहले, इसे पैड कहते हैं, और इस तरीके से इसको मिलाना है। मैंने और वीडियो में भी दिखाया है, निशान इसी तरीके से लगाया जाता है। अब देखिए दोस्तों एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये लगाने के बाद यहाँ पे एक सुई में धागा डाल लें और ये प्लेट की ये वाली साइड है, ठीक है, उल्टी साइड। तो मैंने जो निशान लगाए ना वो दोनों तरफ लगा लिए हैं। ये निशान ज़रूर लगाएं क्योंकि फिटिंग का निशान आपको दिखना चाहिए, कहीं भूल गए तो दिक्कत होगी आपको। फिर हम यहाँ से इस प्लेट की नोक से इसको ऐसे करेंगे ये देखिए ये एक बार पक्का हो गया। अब ये पैड हमें इस तरीके से ऐसे रखना है, ठीक है। ये निशान पे ऐसे सुई निकालनी है और ये निकालने के बाद देखिए बिल्कुल ये आपका इस तरीके से यहाँ पे मिल जाएगा। फिर इसको अंदर की तरफ ऐसे डालें, ये देखिए अंदर की तरफ डालना है तो इसका ध्यान रखना है कपड़े का हमें। ये देखिए ऐसे करके। अब यहाँ पे आप हल्का सा इस तरीके से पक्का कर दें। मैं अलग धागा इसलिए ले रहा हूँ जिससे कि आपको दिखा पाऊँ, ठीक है। अब यहाँ पे हम कर लेंगे कट। तो यहाँ पे आप देखें इस जगह पे तो एक पैड हमारा जम चुका है, ठीक है। अभी सिर्फ अटका है ये, अभी हमने सिलाई लगानी है। सेम हमें इस तरफ भी इसी तरीके से कर लेना है। तो देखिए दोस्तों अभी हमने इसको इस तरीके से सिर्फ अटकाया है, अभी हमें लगानी चारों तरफ सिलाई। सिलाई लगाने का सबसे आसान तरीका, इसको हम ऐसे करेंगे उल्टी साइड करने के बाद ये प्लेट वाले आपको मार्जिन ध्यान रखना है, बिल्कुल सीधा होना चाहिए ये। और इसको ऐसे करके देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ, ये वाला हिस्सा ऐसे आएगा, इतने बीच में सिलाई लगेगी। अब हम मशीन का बूट उठा के आराम से इस पर सिलाई लगाएंगे। और अब जो है ना ये कपड़ा आपका बिल्कुल कटोरी में ऐसे इक्वल होना चाहिए और ये थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा इसमें झोल पड़ेगा, हल्का सा बिल्कुल मामूली, जिससे कि आप आराम से गोलाई में इसको लगा पाएँ। देखिए ऐसे करके बिल्कुल आराम से बिठाते हुए सिलाई लगाएंगे। मैं आपको सिलाई लगाने के बाद दिखाऊंगा भी कैसी सिलाई लगी। इसको एक बराबर ऐसे करके सिलाई लगाएं, इससे क्या होगा कटोरी बिल्कुल भी आपकी हिलेगी नहीं और बहुत बढ़िया फिनिशिंग के साथ ये लग जाएगा, ठीक है। हल्का हल्का दोस्तों आप झोल डालते रहें कपड़े में, बिल्कुल मामूली सा, ज़्यादा झोल नहीं आना चाहिए ताकि इक्वल बैठ जाए ये बिल्कुल एकदम। ये देखिए मैं आपको पूरी कटोरी पे सिलाई लगा के दिखा देता हूँ। ये देखें इस तरीके से आपको यहाँ सिलाई लगानी है, जहाँ से स्टार्ट करी थी वहाँ से थोड़ी आगे तक लेके आए, पक्का करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसको ऐसे उतार कर धागे को कर लेंगे कटिंग। अब आपको ब्लैक कलर के धागे से मैंने इसलिए सिलाई लगा के दिखाई है जिससे कि आप क्लियर देख पाएँ। देखिए पहले हमारे जो रेडीमेड सूट होते हैं उसमें बिल्कुल एक ये सेंटर पॉइंट लगा के देते हैं, लेकिन ये हमारा टेलर वाला काम होता है, इसमें पक्का गोलाई में लगा के देते हैं। कपड़ा जो है ना बिल्कुल कटोरी के इक्वल मिल के आना चाहिए। अब ये वाली साइड आपकी सीधी हो गई और आप देख सकते हैं सिलाई आपकी कुछ इस तरीके से आएगी चारों तरफ, देख सकते हैं इतनी गैपिंग में। तो यहाँ पे ये पैड लग चुका है। पैड जो है आपको अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लेना है, जितना भी आप साइज़ बना रहे हो, जैसे कि इंची टेप से आप बॉडी मेजरमेंट लेते हो और किसी का बॉडी मेजरमेंट आ जाता है मान लीजिए छत्तीस, तो आपको छत्तीस साइज़ का पैड बोल के लेना है, इसमें लूजिंग ऐड नहीं करनी। जितना बॉडी मेजरमेंट होगा उस हिसाब से आपके ये पैड आपको आराम से मिल जाएंगे जहाँ से आप लाइनिंग वगैरह खरीदते हो। तो दोस्तों जिस तरीके से हमने ये पैड पर सिलाई लगाई है सेम दूसरे वाले को भी इसी तरीके से जमा लेंगे।
अब देखिए दोस्तों, दोनों तरफ हमने सिलाई लगा के इसको जमा दिया। अब थोड़ी बहुत झोल ये दिखेगी, लेकिन ये सब एडजस्ट हो जाती है बनने के बाद। अब आपको क्या करना है, अपनी कमीज़ को इस तरीके से इसके ऊपर रखना है। देखिए ऐसे करके आप रखेंगे और रखने के बाद आप कहीं से भी सिलाई लगाना स्टार्ट कर सकते हैं। पहले मैं यहाँ से सिलाई लगा देता हूँ। ये देखिए बिल्कुल इक्वल कटा हुआ था अस्तर, आपको बिल्कुल इक्वल कटिंग करना है। फिर ये मिला के यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। अब देखिए मैं यहाँ पर इसको सिलाई लगा के जमा देता हूँ। इस तरीके से हम यहाँ सिलाई लगाएंगे, ये देखें ऐसे, और यहाँ पर हम इसको उतार देंगे, धागे को कर लेंगे कटिंग। सेम दोस्तों हमें दूसरी तरफ भी ऐसे ही इसको इक्वल रखना है, एक बराबर, और यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए मिला के बिल्कुल सिलाई लगाएं, कमर का कट भी मिल के आ गया बिल्कुल इक्वल। ये देखिए अब ये सिलाई लगाने के बाद आप ऊपर वाली साइड से सिलाई लगा दें। इसको हम एक बराबर ऐसे रखेंगे, यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, कंधी से कंधी मिला लें। इसमें बस आपको एक बराबर मिलाते हुए सिलाई लगानी है, ये ऑटोमेटिक आपका सही बैठ जाएगा अगर आपने कपड़े को बिल्कुल इक्वल कटिंग किया है तो। अब जैसे यहाँ पर आ गए हम, अब इसको हम आर्मोल में एक बराबर बिठा देंगे। ये देखिए आर्मोल आपका एक बराबर दोस्तों बैठेगा। अस्तर कभी-कभी बढ़ जाता है तो आपको बिल्कुल इक्वल कर लेना है, वो बिल्कुल फिटिंग ओके आ जाएगी। अब ये देखिए दोस्तों सिलाई हमने यहाँ की लगा दी, सेम हम इसी तरीके से यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे। इस आर्मोल में हमारा ये जम जाएगा और आप देख सकते हैं फिटिंग का हमारा ये निशान है, आप इसको मेज़र करके भी सिलाई लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये सिलाई लगा के आपको इसकी फिनिशिंग दिखाता हूँ कि पैड लगने के बाद ये कैसा दिखता है। तो ये देखिए दोस्तों मैं अभी पैड को इसको ऐसे रख देता हूँ। अब देख सकते हैं आप ये आपका इस तरीके से फिटिंग में आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए बिल्कुल इक्वल आ जाएगा ये आपका। अब जब आप ये फिटिंग की सिलाई लगाओगे तो ये आपका यहीं के यहीं रुक जाएगा, ठीक है, और फ्रंट में आपके पैड लग जाएंगे क्योंकि हमें पैड के लिए एक अलग से अस्तर की ज़रूरत होती है। अब मैं आपको सीधा करके दिखा देता हूँ दोस्तों। अभी इसके अंदर नेक नहीं बना, जब ये नेक बनेगा वो पूरी फिटिंग की सिलाई लग जाएगी। तो यहाँ पे जो पैड है दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ पे ये देखिए आप देख सकते हैं ये पैड वाली जगह है। अब ये जितना भी झोल वगैरह है सब नेक बनने के बाद ख़त्म हो जाएगा। अब नेक बनाने के लिए क्या करना होगा आपको, आप इसके सेंटर में पहले एक सिलाई लगा लें जहाँ तक आपका नेक बनेगा, उसके बाद अपने गले को बना लें। उसके बाद जब ये फिटिंग की सिलाई वगैरह लगेगी, जैसे यहाँ झोल पड़ रही है, ये बिल्कुल इसको इक्वल इस तरीके से करके सिलाई लगेगी। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हर जगह से एकदम फ्रेश आपका ये पैड इस तरीके से दिखेगा। तो ये पैड जिन लोगों को पसंद होते हैं तो इस तरीके से हम उनको लगा के देते हैं। अगर आपके भी किसी कस्टमर को पैड लगाने की नीड है बनी हुई कमीज़ मतलब कमीज़ में ही चाहिए और उसको कोई प्रिंसेस कट वगैरह नहीं चाहिए, सिर्फ सिंगल प्लेट में चाहिए, तो आप इस तरीके से इस वीडियो को फॉलो करके दोस्तों पैड लगा सकते हैं। और ये कमर तक हमने अस्तर लगाया है क्योंकि नीचे तक अगर हम अस्तर लेके जाएंगे तो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा। जब यहाँ पे चाक वगैरह फोल्ड हो जाएंगे तो ये सारी चीज़ आपकी वहीं की वहीं रुकी रहेगी, वो कहीं भी ये नहीं हिलेगी। तो बिल्कुल दोस्तों इस वीडियो की मदद से आप पैड लगा सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया इसमें स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके बहुत आसानी से दोस्तों आप इसमें पैड लगा सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसे लगे कमेंट्स करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.